हाय फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं अपने गार्डन की अपडेट देने जा रही हूँ। वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए मेरे गार्डन में डहेलिया के कुछ फ्लावर जो कि एक ही प्लांट में लगे हुए हैं, कई सारे फ्लावर हैं और बिग साइज़ के फ्लावर हैं, लेकिन पौधा जो है लटक गया है। हमारे यहाँ मौसम भी ख़राब सा हो रहा है थोड़ा और हवा बहुत तेज़ चल रही है, शायद इसी वजह से पौधा अपने आप को संभाल नहीं पा रहा है और कई हैवी फ्लावर होने के कारण एक साइड पे लटक गया है। तो जबकि मैंने इसे बाँध के भी रखा है, लेकिन <laughs> फ्लावर बहुत हैवी है ना, इसलिए एक तरफ लटक गए हैं। तो मुझे फ्लावर के साथ इसे फिर से बांधना पड़ेगा। आप देख सकते हैं बिग साइज़ फ्लावर और कलर भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। साथ ही यहाँ आप देखिए कि मैरीगोल्ड भी काफ़ी अच्छे पीछे से खिल रहे हैं और ये देखिए सनफ्लावर, इसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ अपने पिटूनिया। तो पिटूनिया के कुछ प्लांट तो मेरे टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे इसकी प्ला, प्लांट ख़राब भी होने लगे। बस एक प्लांट बचा हुआ है पर्पल और वाइट कलर का, जो कि अब जब तक चल जाए तब तक मैं देखती हूँ। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जीनिया की सीडलिंग जो कि मैंने ग्रो करी थी और वीडियो शेयर किया था, आप चाहे तो देख सकते हैं। सीडलिंग काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रही हैं, सिर्फ इन्हें रिपोर्ट करने की ज़रूरत है। रिपोर्ट कर दूँगी तो ये काफ़ी अच्छे से अलग-अलग ग्रोथ करेंगे और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी हो, होती है। तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ देखिए प्याज के फ्लावर। तो प्याज के हम बल्ब विंटर के टाइम पे अक्सर ग्रो कर देते हैं, तो इसकी पत्तियाँ तो काम आती ही हैं। साथ ही जब टेम्परेचर बढ़ता है और अभी मार्च के सीज़न में इसमें फ्लावर आते हैं जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप देख ही सकते हैं कि कितने प्यारे प्यारे फ्लावर हैं। और यहाँ पर रखे हुए हैं कुछ प्लांट, जैसे कि दीवार पे रख दिया था मैंने। तो ये है जेट का प्लांट। अब इनका भी ग्रोथ का सीज़न आ गया है, अभी तक ये डोरमेंसी में थे। और यहाँ आप देख सकते हैं कि स्पाइडर प्लांट भी बहुत अच्छे से लगा हुआ है यहाँ पर, और कुछ वीड भी ग्रो हो गए हैं जिन्हें निकालना पड़ेगा, नहीं तो ये प्लांट को ख़राब कर देते हैं, प्लांट ग्रोथ नहीं कर पाता है। और ये देखिए वॉन्डरिंग जियो, तो ये ग्रीन कलर के पत्ते थे पर शायद धूप की वजह से इसका कलर जो है पर्पल सा होने लगा है, पर ये भी अच्छे लगते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं ये है पर्पल हार्ट, इसमें फ्लावर तो अभी आए नहीं हैं, पर ये बहुत ही प्यारा प्लांट लगता है और काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है बोगनवेलिया का प्लांट। बोगनवेलिया में भी इस सीज़न में काफ़ी अच्छे फ्लावर आते हैं। आप थोड़ा फर्टिलाइज़र वगैरह डाल देंगे ना तो ये काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करते रहते हैं गार्डन में। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये है मीठी नीम के फ्लावर। अभी इस सीज़न में मीठी नीम में फ्लावर आते हैं और सीड इसके पकने लग जाते हैं और उन सीड को आप ग्रो कर सकते हैं, बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाते हैं। और अभी देखिए फ्रेंड्स, विंटर के समय इनकी पत्तियाँ ख़राब होने लग जाती हैं, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है नई नई पत्तियाँ निकलती हैं और इसकी पत्तियाँ बहुत ही अच्छी हेल्दी आती हैं इस सीज़न में। ये देखिए काफ़ी अच्छी पत्तियाँ आ रही हैं मीठी नीम के प्लांट में। इसमें भी आप फर्टिलाइज़र देते रहिए, अच्छे से ग्रोथ करेगा। ये है चेरी चिली जो कि मेरे गार्डन में काफ़ी अच्छे से <laughs> लगती ही रहती हैं और काफ़ी तीखी होती हैं। यहाँ देखिए, ये ऑरेंज कलर का रोज़ दो तीन दिनों से खिला है, बहुत ही प्यारा लग रहा है और गार्डन की शोभा भी बढ़ा रहा है, आप देख सकते हैं। बड़े साइज़ का फ्लावर है और अच्छा लगता है ये भी। फिर इसके बाद ये है कटिंग से लगा हुआ मेरा हिबिस्कस। इसका जो फ्लावर है काफ़ी बड़े साइज़ का फ्लावर होता है और इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया था। कटिंग देखिए कितनी हेल्दी ग्रोथ हुई है इनकी और बड भी बनने लगी हैं। इसके बाद यहाँ देखिए डबल पेटल चांदनी का प्लांट है ये। थोड़ा दो तीन दिनों से शायद इसमें पानी नहीं पड़ा था तो पत्तियाँ लटक सी गई हैं, पर इसके फ्लावर भी बहुत भीनी भीनी सी खुशबू आती है और बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए सनफ्लावर कई जगह ये प्लांट हो गए हैं। और अब दिखाती हूँ अपना हिबिस्कस गुच्छे वाला, जो कि कितना अच्छा खिला है, आप देख ही सकते हैं। सुर्ख लाल कलर है और जब ये तीन चार फ्लावर एक साथ खिलते हैं ना तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा फ्लावर खिला है। इसके बाद ये है मेरे गार्डन के एडेनियम, जिनको मैंने एक साइड पे रख दिया है और ये सीज़न जो है वो एडेनियम का बहुत ही अच्छा सीज़न होता है। ये डॉर्मेंसी में चले जाते हैं विंटर के समय और अभी गर्मियों में ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक साथ रखा हुआ है और कुछ एडेनियम की पत्तियाँ भी ख़राब सी हो गई थी विंटर में, अब धीरे धीरे नई नई पत्तियाँ निकल रही हैं और यहाँ पे कुछ सीडलिंग रखी हुई हैं, सीडलिंग भी अच्छे से ग्रोथ कर रही हैं। इन्हें मैं रिपोर्ट कर दूँगी और रिपोर्ट का वीडियो भी मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरे गार्डन का अपडेट था। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बाय बाय।